हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक शानदार वीडियो, और इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं और समझाने वाले हैं कि सीएस एग्जीक्यूटिव ग्रुप 2 के अंदर जो एक पेपर है that is security law and capital market, उसके अंदर आप कैसे 70 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। ऑल्दो 70 मार्क्स स्कोर करना इज नॉट दैट इजी, और आपको बड़ी सारी यूट्यूब पे वीडियो मिलेंगी कि वो बताएंगे कि भाई 70 प्लस, 60 प्लस, 80 प्लस ऐसे आ जाएंगे, but I am telling you ये इतना आसान नहीं है। लेकिन सही स्ट्रेटेजी फॉलो की जाए, it's a very technical paper, तो I am telling you you can score that 70 plus marks. और इन पास हमारे बड़े सारे स्टूडेंट के 70 plus marks you that security law paper में आए हैं। तो वही स्ट्रेटेजी जो रैंक होल्डर्स या जो जो बच्चे 70 प्लस 80 प्लस लेकर आते हैं, उन्होंने जो स्ट्रेटेजी फॉलो की है वही मैं आपको बताने वाला हूं, और जो हम अपनी क्लासरूम में बच्चों को गाइड करते हैं उसके बारे में बताने वाला हूं। आपके सिर्फ आने वाले 10 मिनट, आप मुझे बताओ आप इतनी मेहनत करते हो और अगर आप ये 10 मिनट वीडियो ध्यान से देख लेंगे तो क्या पता ये 10 मिनट आपकी तैयारी में चार चांद लगा दे और आपको बहुत हेल्प मिलेगी इससे। That is my promise. तो ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, अगले 10 मिनट सिर्फ फोकस मेरे ऊपर और ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूं। जो ये पेपर है that is security law and capital market, इसके अंदर मैं आपको कुछ स्ट्रेटेजीज और कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूं जो मैंने अपने 15 साल के करियर में इस पेपर को समझा है और उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। प्लीज इसको फोकस कीजिएगा। सबसे पहले ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं जो ये पेपर है security law capital market CS executive group 2 में आता है। और वैसे तो आप सब लोगों को पता ही होगा SLCM बोला जाता है सिक्योरिटी लॉ कैपिटल मार्केट। ये दो पार्ट में डिवाइड है, दैट इज पार्ट ए और पार्ट बी। अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से इस पेपर को समझाते हैं, अलग अलग तरीके से बताते हैं और कई बार बच्चा मिसगाइड भी हो जाता है। तो इसके बारे में मैं आज आपको समझाने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिए। सिक्योरिटी लॉ कैपिटल मार्केट बच्चों दो पार्ट में डिवाइड है, one is part A and second is part B. और as you know that part A 70 marks का है और part B that is 30 marks का है। <coughs> अब सुन लो ध्यान से, जो पार्ट बी है उसके अंदर जो आपको टॉपिक पढ़ने हैं, पहली बात तो ये 30 नंबर का है, पहली बात तो ये 30 नंबर का है और उसके अंदर जो टॉपिक आपको पढ़ने छोटे छोटे टॉपिक्स हैं और वो छोटे छोटे टॉपिक अगर आपने पढ़ लिए, यानी मैं ये कह रहा हूं जो 30 मार्क्स है that is most important actually. और इस इस 30 मार्क्स के पोर्शन के अंदर अगर ये 30 मार्क्स का पोर्शन आप स्ट्रॉन्ग कर लें तो easily I am telling you 30 में से 25 नंबर आप ला सकते हो। और इसके अंदर बहुत ज्यादा टॉपिक आपको पर, सारा फोकस आप कहां करेंगे 30 मार्क्स के ऊपर। इसके अंदर 25 लाने ही लाने हैं चाहे कुछ भी हो जाए। और मैं आपको बता दूं ज्यादा कुछ ज्यादा कुछ दमदार है भी नहीं इसके अंदर। सबसे पहले इसके अंदर एक छोटा सा चैप्टर कैपिटल मार्केट इंटरमीडिएरी की मर्चेंट बैंकर कौन होते हैं, डिबेंचर ट्रस्टी कौन होते हैं, अंडरराइटर्स कौन होते हैं, उसकी एक बेसिक जानकारी है। फिर इसके अंदर एक टॉपिक है capital market instrument, equity share, debenture, preference share, bonds कितने तरीके के होते हैं, सारी की सारी चीजें कैपिटल मार्केट इंस्ट्रूमेंट है। Pure I am telling you pure लीगल नॉलेज है, हाँ जी, लीगल प्रोपोर्शन है, लीगल प्रोविजन है ये सारा। और अच्छा, कई बच्चों को पता भी नहीं है, मैं आपको बता दूं, ये सब जो आप पढ़ रहे हो capital market intermediary, capital market instrument, ये सब लीगल प्रोविजन है। फिर एक चैप्टर आप पढ़ोगे that is alternative investment fund, यहाँ पे दैट इज अगेन सेबी की रेगुलेशन है अल्टरनेटिव अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड। और फिर स्टॉक मार्केट के ऊपर आरबीआई की जो पॉलिसी होती है दैट इज मॉनेटरी पॉलिसी, वो कैसे स्टॉक मार्केट के ऊपर इंपैक्ट करती है, and that is a very very important topic. और एक छोटा सा टॉपिक है स्टॉक एक्सचेंज कॉन्सेप्ट, कि स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आपने सुना होगा दैट इज uh, कितने तरीके के स्टॉक एक्सचेंज है, स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर दैट इज रोलिंग सेटलमेंट क्या होती है, and the number of basic concept, bulk deal, block deal क्या होती है, what is bulk deal, what is block deal, ये सारी की सारी चीजें you know that आप यहाँ पे पढ़ने वाले हो। आसबा क्या होता है एंड नंबर ऑफ थिंग्स, तो ये सारी की सारी चीजें यहाँ पे पढ़ने वाले हो। और ये तीस नंबर मैं बोलूंगा कंटेंट बहुत कम है, कंटेंट बहुत कम है, और you know that अगर आप इसके ऊपर फोकस कर लें तो मुझे लगता है तीस में से पच्चीस नंबर इजीली आप स्कोर कर सकते हो। अगर तीस में से पच्चीस आ गए तो समझ लो आपके सेवेंटी की जो राह है वो आसान हो गई है। अब आज अब चलते हैं पार्ट ए के ऊपर जो सेवेंटी मार्क्स का पोर्शन है। <coughs> अब ध्यान से इसको समझने वाली बात है, ये टेक्निकल पोर्शन है और ये लेंथी पोर्शन है। अब इसके अंदर पढ़ाई कैसे करनी है ध्यान से सुनना। सबसे पहले आप क्या करोगे, जो पार्ट ए उसके अंदर तीन एक्ट हैं। जैसे पहले आपने फर्स्ट ग्रुप में कंपनीज एक्ट पढ़ा होगा, तो वैसे ही सिक्योरिटी लॉ के पेपर में तीन एक्ट्स के ऊपर, तीन कानून है, तीन एक्ट्स हैं जिसके ऊपर फोकस करना है, that is SEBI act, SCR act and depositories act. तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, द फर्स्ट थिंग जो सबसे आपको यहाँ याद रखनी है सेवेंटी मार्क्स के पोर्शन में, आपको ये तीन एक्ट अच्छे से स्ट्रॉन्ग करने हैं। एक्ट तीन ही है और छोटे छोटे हैं, बहुत डिटेल में नहीं है, छोटे छोटे। वन इज याद करो सेबी एक्ट, एससीआर एक्ट और डिपॉजिटरीज एक्ट, ये तीन एक्ट पे आपको स्पेशल फोकस करना है। बात समझ में आ गई? तो ये तीन एक्ट्स आपको पढ़ने हैं। आर you getting? यानी आप, आप समझो कि, कि कौन सा चैप्टर कैसे पढ़ना है, तो पहले तीन एक्ट पढ़ने हैं। और आप देखते हो कोई कभी कोई चैप्टर पढ़ा देते हैं, कोई चैप्टर ऐसा नहीं करना, ये तीन एक्ट आपको इकट्ठे पढ़ने हैं ताकि एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आए। उसके बाद अब इस पेपर में सेबी की रेगुलेशन स्टार्ट हो जाती है। The paper is all about SEBI regulation. अब ध्यान से सुनिएगा, सेबी रेगुलेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट ICDR रेगुलेशन 2018, और अब की बार तो दिसंबर 2022 के लिए मेजर अमेंडमेंट है ICDR के अंदर। तो sir ICDR regulation 2018 most important, LODR listing obligation disclosure requirement and PIT बोले तो prohibition of insider trading regulation, ये तीनों रेगुलेशन आप इकट्ठी पढ़ें। ये तीन ही रेगुलेशन पहले ICDR and then LODR and the prohibition of insider trading regulation, ये इकट्ठी पढ़े। पहले ICDR पढ़े और फिर LODR पढ़े और फिर prohibition of insider trading regulation पढ़े, इकट्ठी पढ़े। तो that is a very very important point. और ये तीन मस्ट डू हैं सर, इसको बिल्कुल भी छोड़कर नहीं जाना है। नो डाउट टेक्निकल है, लेकिन अगर आप इसके ऊपर फोकस करेंगे अच्छे से तो अच्छे से समझ में आएगा। एक चीज और बता दूं, सिक्योरिटी लॉ के पेपर के अंदर ऑलवेज रिमेंबर कॉन्सेप्ट बहुत स्ट्रांग होने चाहिए। मैं देखता हूं कई बार लोग बता तो देते हैं कॉन्सेप्ट, लेकिन जब वो बुक से बच्चा पढ़ता है तो चीजें मैच ही नहीं होती। टीचर बता कुछ हो रहा है और बुक में लिखा कुछ हो रही है। तो प्लीज प्लीज कॉन्सेप्ट अगर इस पेपर के अंदर आपके स्ट्रांग नहीं होंगे, याद रखना पढ़ने से कुछ नहीं होगा।
इस पेपर के अंदर अगर आपने सिर्फ पढ़ लिया, लाइनें पढ़ ली, लाइनें पढ़ने से कुछ नहीं होने वाला। मैं आपको बता दूं, इस पेपर के अंदर आपका क्या होना चाहिए, आपके कॉन्सेप्ट बड़े स्ट्रांग होने चाहिए, और अगर कॉन्सेप्ट स्ट्रांग है तभी आप इस पेपर के अंदर स्कोरिंग कर पाओगे, रिमेंबर that. और सर इसके अंदर ये सारा पेपर लीगल पेपर है, पहली बात तो ये याद रखें पूरा लीगल पेपर है। सेबी के सारे सेबी लॉज है इसके अंदर, आपको सिंपली क्या पढ़ना है, सेबी की रेगुलेशन, सेबी के लॉज, प्योरली लॉ पेपर है ये, और इसके अंदर कुछ भी नहीं है, प्योरली लॉ पेपर है। तो मुझे बताओ सबसे पहले आप क्या करोगे, पार्ट ए में तीन एक्स करोगे, तीन एक्स कंफर्म, और उसके बाद तीन रेगुलेशन करोगे। तीन regulation that is ICDR, LODR और prohibition of insider trading regulation. ये तीन रेगुलेशन आप इकट्ठी करोगे, तो तीन और ये तीन, ये इस, इसी फ्लो में करना है आपको। उसके बाद, उसके बाद आएगा that is point number three, that is SEBI की रेगुलेशन। अच्छा अगेन इसके बाद मैंने जैसे बोला कि पेपर में सेबी की रेगुलेशन ही है, लेकिन ये वाली तीन रेगुलेशन आपको इकट्ठी करनी है। उसके बाद मैं आपको तीन रेगुलेशन के नाम और बता रहा हूं, that is ध्यान से सुनना, buyback regulation, take over regulation और डीलिस्टिंग रेगुलेशन। ये तीन रेगुलेशन आप इकट्ठी करें। कौन कौन सी? Buyback regulation, take over regulation और डीलिस्टिंग रेगुलेशन, ये इकट्ठी करें। अब एक चीज और सुन लो, ये तीनों रेगुलेशन जो सेबी की हैं, ये लोगों को पता नहीं होता, मैं आपको समझा दूं आज। ये तीनों रेगुलेशन सिमिलर है, मिलती जुलती हैं। <coughs> आर you getting? प्रोविजन अलग है नो डाउट, लेकिन वो प्रोसेस आपको सेम देखने को मिलेगा, वो कॉन्सेप्ट आपको सेम देखने को मिलेगा, कहीं ना कहीं आप कनेक्ट कर पाओगे, क्योंकि आप समझ रहे हो मेरी बात। तो ये तीनों अगर आप इकट्ठी पढ़ोगे तो बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। कौन कौन सी? Buyback, take over and delisting. तो इंटरकनेक्टेड है, चीजें ज्यादा समझ में आती हैं। तो मुझे बताओ, पहले तीन एक्ट कर लिए, उसके बाद ये तीन ICDR, LODR, पीआईटी कर लिया, उसके बाद फिर क्या करा, buyback, take over and delisting regulation. Are you getting? ये सब सेबी के रेगुलेशन। उसके बाद दी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, उसके बाद तीन चैप्टर और आपको देखने को मिलेंगे जो आपको इकट्ठे करने हैं, mutual fund, alternative investment fund और कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम। ये तीन चैप्टर भी आप इकट्ठे करें। आर यू गेटिंग? वो तीन तीन चैप्टर का ब्लॉक मैंने बना दिया, पहले तीन एक्ट, फिर वो ICDR, LODR, पीआईटी, और उसके बाद बायबैक, टेक ओवर, डीलिस्टिंग, और उसके बाद ये तीन चैप्टर आप जरूर करें इकट्ठे, और इकट्ठे ही करें ये mutual fund, alternative investment fund और कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम। अगर आप ये चीजें फॉलो करेंगे तो I am telling you आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। आर you getting? बहुत, और आपका ब्लॉक बन जाएगा। अब देखो कितना आसान हो गया, कितना आसान हो गया। पार्ट ए के अंदर पहले तीन चैप्टर हैं, फिर वो तीन रेगुलेशन है, फिर वो तीन और रेगुलेशन है, और उसके बाद वो तीन चैप्टर आपको करना है। Are you getting what I am saying? और उसके बाद remember that, always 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 remember that numericals बहुत इंपॉर्टेंट है सर। न्यूमेरिकल्स आपको छोड़ के नहीं जाने। पंद्रह पंद्रह बीस बीस नंबर के न्यूमेरिकल आ जाते हैं म्यूचुअल फंड में से, that is I would say that is delisting में से, I would say that take over में से, तो न्यूमेरिकल बहुत आते हैं सर। तो न्यूमेरिकल बिल्कुल भी छोड़ के नहीं जाना आपको, न्यूमेरिकल मस्ट डू है। और मैं आपको बता दूं न्यूमेरिकल के अंदर पूरे नंबर आपके आ सकते हैं, बीस नंबर के न्यूमेरिकल आए तो बीस में से बीस आपके आ सकते हैं। तो ये न्यूमेरिकल का ही पोर्शन है, जो ये न्यूमेरिकल का ही पोर्शन है जो आपको सेवेंटी प्लस लाने में हेल्प करेगा। तो it is must must.
ठीक है sir, that is something numerical. और सर हम लोग जो छोटे बाकी छोटे छोटे चैप्टर जो बच गए हैं किसके अंदर, दैट इज फर्स्ट पार्ट में, उसको भी आपको करना है और उसके ऊपर ज्यादा फोकस करना है। आपको ऐसे नहीं करना कि मेन मेन चैप्टर कर लिया। देखो मेन चैप्टर तो नो डाउट, ये जो मैंने मेन चैप्टर बताए हैं वही है, तीन एक्ट हैं, बाकी तीन फिर ये ICDR, LODR, PIT, buyback, take over, delisting, mutual fund, AF, CIS और दैट न्यूमेरिकल्स। उसके बाद जो छोटे छोटे चैप्टर हैं एक्स्ट्रा फोकस करना है, प्लस प्लस प्लस। उसके बाद मैं आपको बता दूं, कोई भी स्कैनर ले लीजिए जो भी मार्केट में अवेलेबल हो, वो स्कैनर ले लीजिए और वो स्कैनर मैं आपको बता दूं दैट इज वो फुल कंप्लीट करना है आपको, फुल कंप्लीट आपको आपको करना है। आप ध्यान से सुन लो स्कैनर करने का तरीका, पहले पूरा सिलेबस करो, पूरा सिलेबस करने के बाद फिर स्कैनर देखो और क्वेश्चन देखो, आंसर मत देखो, और उस क्वेश्चन में से ये चेक करो कि आपने जो पढ़ा है आप आंसर दे पा रहे हो नहीं दे पा रहे हो। तो सर पूरा स्कैनर करो और आप स्कैनर की टेंशन मत लीजिए। अभी हमारी यूट्यूब रिवीजन क्लासेस जब स्टार्ट होंगी तो डेफिनेटली हम पूरा स्कैनर हर सब्जेक्ट का, सिर्फ सिक्योरिटी लॉ का नहीं, हर सब्जेक्ट का आपको स्कैनर करवा देंगे। Are you getting that? तो सर इसके अंदर आपको इजीली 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 अगर आपने स्कैनर कर लिया तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि पास्ट ईयर क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं। <coughs> और पता है एक चीज बताऊं मैं आपको, एक चीज और बता दूं मैं आपको, पास्ट ईयर क्वेश्चन जब आएंगे और आप देखेंगे कि कैसे क्वेश्चन आए हैं, कैसे आंसर आए, तो आपके ना राइटिंग प्रैक्टिस भी हो जाएगी। Are you getting that? तो अगर आप ये चीजें फॉलो करेंगे और इतना कंटेंट आपने कर लिया, इतना कंटेंट अगर आपने कर लिया तो आई एम टेलिंग यू, हाँ जी, इसमें आपके कितने मार्क्स आ गए थे, तीस में से पच्चीस, <coughs> और ये सेवेंटी मार्क्स का पेपर है। <coughs> और मैं आपको बता दूं सेवेंटी मार्क्स का जो ये पोर्शन है, सॉरी पार्ट ए, इसके अंदर अगर आप नाना करते भी, अगर आपने पूरा अच्छे से तैयारी की है और पचास नंबर आप ले आए तो पचास जमा पच्चीस, पचहत्तर नंबर और पांच नंबर और कम कर दो यार, सेवेंटी प्लस इजिली आप ला सकते हो। Are you getting? मैं कह रहा हूं इसके अंदर तो तीस नंबर लाना बेहद ही, तीस में से पच्चीस नंबर लाना बेहद ही आसान है क्योंकि इसके अंदर ज्यादा कंटेंट ही नहीं है। और मैं कह रहा हूं सत्तर में से अगर पचास भी इस तरीके से आ जाते हैं जो आ सकते हैं, आसान है अगर आप इस इस सीक्वेंस को फॉलो करेंगे। पहले ये तीन एक्ट करें, उसके बाद ये तीन चैप्टर, तीन रेगुलेशन ब्लॉक बना लो, तीन रेगुलेशन पहले ये करेंगे फिर ये तीन, आपको आसान लगेगा। आप ये सोचो ये तीन चैप्टर इकट्ठे हैं, ये तीन चैप्टर इकट्ठे हैं और आपके ना अंडरस्टैंडिंग बढ़ती चली जाएगी, आपको इंटरेस्ट क्रिएट होता चला जाएगा। And I am telling you paper आपका फेवरेट पेपर बन जाएगा। Are you getting? <coughs> इस पेपर की रिक्वायरमेंट क्या है मैं आपको बता दूं। इस पेपर के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ने हैं, सेबी लॉज। इस ग्रुप वन के अंदर आपने जब कंपनी लॉ पढ़ा था तो उसके अंदर आपने वो पूरा कंपनीज एक्ट पढ़ा था, रिलेटेड रूल्स पढ़े थे। यहां पे आपका सारा फोकस क्या है, SEBI laws. And sir SEBI laws पे आपको फोकस रखना है। मेरी बात समझ में आ रही है? पूरा सेबी लॉ आपका इन डेप्थ होना चाहिए। और अगर आपका इस पेपर में इंटरेस्ट बन गया ना, आई एम टेलिंग यू, अगर इसका पेपर में, इस पेपर में आपका इंटरेस्ट बन गया तो मैं आई एम टेलिंग यू आप बहुत अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज आपके लिए खुल जाएंगी। <coughs> मेरी बात समझ में आ रही है आपको? तो that is how you will follow these all the strategy. ये सारी स्ट्रेटेजी मैंने आपको जो बताई है। अच्छा मुझे बताओ सबसे पहले एक बार, स्पेशल फोकस किस पे करोगे? तीस नंबर पे पी जाओ। ये तीस नंबर तो मैं बता रहा हूं आपको, ये तीस नंबर तो आपको पीने हैं अच्छे से। अच्छा आपको ये तीस नंबर की प्रैक्टिस करनी है। और हाँ जी, एक चीज और बताना मैं भूल गया, जब आप पूरा स्कैनर कर लो तो कम से कम, कम से कम तीन टेस्ट अटेम्प्ट करें, तीन टेस्ट अटेम्प्ट करें सर।
ताकि आपकी राइटिंग प्रैक्टिस हो जाए। Are you getting that? तो sir I would suggest everybody please इसी सीक्वेंस में पेपर को फॉलो करें, आपके लिए पेपर बहुत आसान हो जाएगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट <coughs> सबसे important please focus only on the concepts. बेटा एक चीज याद रखना, पहले कॉन्सेप्ट पढ़ना है उसके बाद बुक की लैंग्वेज पढ़नी है। लोग करते क्या है, पहले बुक की लैंग्वेज पढ़ते हैं और उसके बाद कॉन्सेप्ट बताते हैं। सर ये गलत है, आपको लैंग्वेज तब तक समझ में नहीं आ सकती अगर आपको सही कॉन्सेप्ट नहीं पता। और जो टीचर बता रहे हैं अगर वो आपकी बुक्स की लैंग्वेज से ही मैच नहीं हो रहा तो आप मुझे बताओ वो कॉन्सेप्ट ही गलत है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो please I would suggest everybody follow the sequence. और अगर आपने ऐसा किया, करना क्या है, तीस नंबर पे फोकस करें और पार्ट एक के अंदर जैसे जैसे मैं बता रहा हूं इस तरीके से फॉलो करें। And I am telling you अगर आपने ऐसा किया तो बहुत अच्छी स्कोरिंग हो सकती है, सेवेंटी प्लस आप बहुत आसानी से ला पाएंगे अगर आपने इस तरीके से फॉलो किया। पूरा स्कैनर आपको करना है एंड पास्ट ईयर क्वेश्चंस आपको स्कैनर के सारे कंप्लीट करने हैं और लास्ट में at the end, at the end, हाँ जी, ये तीन टेस्ट आपको अटेम्प्ट करने करने हैं। और मैं आपको बता दूं दैट <coughs> जो स्टूडेंट हमसे सिक्योरिटी लॉ की क्लास ले रहे हैं वेरी गुड, जो नहीं भी ले रहे तो आप टेंशन मत लीजिए, पूरे सिक्योरिटी लॉ की यूट्यूब लाइव यूट्यूब रिवीजन हम लेकर आएंगे और बहुत जल्दी आपके लिए लेकर आएंगे और उसके अंदर हम पूरा स्कैनर करवाएंगे, पूरा सिक्योरिटी लॉ रिवाइज करवाएंगे और सर तीन test and it would be absolutely free of cost for entire India CS student. Yes sir. और आप बोलोगे सर अब वो कब लेकर आ रहे हो, तो उसके लिए वेट करें और जल्दी आप लोगों के लिए वो अनाउंस करेंगे कि पूरी सिक्योरिटी लॉ की रिवीजन क्लासेस, पूरा that is that is three test series for the security law paper और पूरा स्कैनर लाइव यूट्यूब पे करवाएंगे ताकि आप अच्छे से अच्छा स्कोरिंग कर सकें इस पेपर के अंदर। Are you getting? और आप देखिएगा इसी शेड्यूल के अंदर जो ये शेड्यूल बताया ना, इसी शेड्यूल में आपको रिवाइज करवाऊंगा और I am telling you आपने अगर वो रिविजन क्लास भी देख ली तो मुझे लगता है काफी अच्छी आपकी हेल्प हो जाएगी। लेकिन उससे पहले I would suggest everybody all over India जितने भी सीएस स्टूडेंट है प्लीज इस सीक्वेंस को फॉलो करें। बहुत सही सीक्वेंस बताया आपको, अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो बहुत अच्छी स्कोरिंग आप लोग कर पाएंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? That is my opinion. अगर आप फॉलो करेंगे तो मुझे लगता है डेफिनेटली आपको हेल्प इस पेपर के अंदर मिलने वाली है। मेरी बात समझ में आ रही है? और एक चीज और बता दूं मैं आपको, इस पेपर के regarding that is security law and capital market, इस पेपर के रिगार्डिंग अगर किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम है, हाँ जी, किसी भी बच्चे को इस पेपर के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम है, हाँ जी, मैं बस अभी अभी जो मैं अनाउंस कर रहा हूं इसी पेपर के लिए कर रहा हूं। हाँ जी, इस पेपर के रिगार्डिंग बेटा किसी भी बच्चे को अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मेरे मेरा phone number that is nine eight nine one four five four one one two, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। हाँ जी, एंड डेफिनेटली हम ट्राई करेंगे आपकी उस प्रॉब्लम को रिजोल्व करने की। Definitely will try to guide you in best possible manner. तो प्लीज इस पेपर के लिए आई वुड सजेस्ट एवरीबॉडी ये वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने सारे के सारे सिक्योरिटी लॉ स्टूडेंट्स के साथ, सो that ज्यादा से ज्यादा बच्चों को इस <coughs> चीज का बेनिफिट मिल पाए।
Is it okay? चलिए दोस्तों, होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखो क्या है, we are on the mission कि हम आपकी हेल्प कर पाएं। अगर आप हमें कमेंट करके बताएंगे कि सर हमें इस पेपर में ये प्रॉब्लम आती है, हमें इस पेपर में ये प्रॉब्लम आती है, तो हम आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब वीडियोस उस चीज़ के ऊपर बना पाएंगे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेटर सर्व कर पाएंगे। तो प्लीज़ अगर आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है, आपको जो प्रॉब्लम आती है इस पेपर में, मुझे बताइएगा, हम आपको बहुत अच्छे से गाइड करने की इस पेपर के अंदर कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही and rest of the rest of the thing we discuss in the next video. Thank you so much, God bless you all.